हेलो फ्रेंड्स, मैं मनोज, आप देख रहे हैं technical manoj tv. आज के इस वीडियो में आपको घने कोहरे की वजह से रद्द रहने वाली पैसेंजर एक्सप्रेस ट्रेनों के बारे में अपडेट देने जा रहे हैं। अगर आप भी आने वाले दिनों में ट्रेन से यात्रा करने का प्लान बना रहे हैं तो ये जानकारी आपके काम की साबित होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, भारतीय रेलवे सर्दियों के मौसम में घने कोहरे से लेट रहने वाली चौदह जोड़ी पैसेंजर ट्रेनों को रद्द करने का फैसला किया है। इन ट्रेनों को रद्द रहने से इनमें टिकट बुकिंग करा चुके यात्रियों को कई तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। ये कौन कौन सी ट्रेन है और कब तक रद्द रहने वाली है, क्या कुछ इसके बारे में कंप्लीट जानकारी देने जा रहे हैं, तो प्लीज वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिए और चैनल पर नया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, भारतीय रेलवे को हर साल सर्दियों के मौसम में ट्रेन परिचालन में कई तरह के दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। अब एक बार फिर से आने वाले सर्दियों में घने कोहरे से होने वाले दुर्घटनाओं की आशंका को देखते हुए कई रूटों पर लेट चल रही पैसेंजर एक्सप्रेस ट्रेनों को रद्द करने का फैसला किया है। हालांकि भारतीय रेलवे कई ट्रेनों में एंटी फॉगिंग डिवाइस को लगाया है, फिर भी कुछ ट्रेनों को रद्द करना पड़ रहा है। इन रद्द रहने वाली ट्रेनों में ट्रेन संख्या one four three zero eight zero seven Bareilly से प्रयागराज को जाने वाली एक्सप्रेस ट्रेन एक दिसंबर से उनतीस फरवरी तक दोनों ओर से रद्द रहेगी। दूसरे नंबर की ट्रेन है ट्रेन संख्या one two five three eight three seven Prayagraj Rambagh से मुजफ्फरपुर को जाने वाली पैसेंजर ट्रेन चार दिसंबर से अट्ठाईस फरवरी तक दोनों ओर से रद्द रहेगी। तीसरे नंबर की ट्रेन है ट्रेन संख्या one four two nine three zero Prayagraj Rambagh से योग नगरी ऋषिकेश को जाने वाली एक्सप्रेस ट्रेन तीन दिसंबर से उनतीस फरवरी तक दोनों ओर से रद्द रहेगी। चौथे नंबर की ट्रेन है ट्रेन संख्या one two eight seven three seven four Hatia से आनंद विहार को जाने वाली एक्सप्रेस ट्रेन चार दिसंबर से उनतीस फरवरी तक दोनों ओर से रद्द रहेगी। पांचवें नंबर की ट्रेन है ट्रेन संख्या one four two one eight one seven Chandigarh से प्रयागराज संगम को जाने वाली सुपरफास्ट ट्रेन एक दिसंबर से उनतीस फरवरी तक दोनों ओर से रद्द रहेगी। छठे नंबर की ट्रेन है ट्रेन संख्या one four zero zero six zero five Anand Vihar से सीतामढ़ी को जाने वाली एक्सप्रेस ट्रेन एक दिसंबर से उनतीस फरवरी तक दोनों ओर से रद्द रहेगी। वहीं सातवें नंबर की ट्रेन है ट्रेन संख्या zero four zero five six five five Anand Vihar से बलिया को जाने वाली एक्सप्रेस ट्रेन छह दिसंबर से अट्ठाईस फरवरी तक दोनों ओर से रद्द रहेगी। तो दोस्तों, इस तरह से ये सभी ट्रेनें रद्द रहने वाली हैं। अगर आपका भी इन ट्रेनों में टिकट है तो I R C T C website check करके जाइएगा। आशा करता हूँ दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। रेलवे की सभी अपडेट पाने के लिए मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा। चलिए मिलते हैं किसी और नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।